हाय फ्रेंड्स कैसे हो आप? आशा है आप सभी ठीक होंगे। I hope you will be good fine and fit there. So आज हम बात करने जा रहे हैं might के बारे में। Might का यूज कहाँ कहाँ होता है English लैंग्वेज में, उसके बारे में हम समझेंगे इस uh, uh, शब्द, इन उदाहरणों के सहारे कि किस तरह से जो है might का यूज किया जाता है और वो सेंटेंसेस कौन से हैं जिनमें हम might का यूज कर सकते हैं। Might का अर्थ होता है संभावना व्यक्त करना। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे हिंदी का एक पहला स्टेप है जो है शायद आज वर्षा हो सकती है। किसी चीज़ की संभावना व्यक्त की जा रही है, वर्षा होने की संभावना व्यक्त की जा रही है, तो इट के साथ might का यूज हो रहा है। तो इट might रेन टुडे, आज जो है बारिश हो रही है। और उसके बाद जो सेकंड वाला सेंटेंस है उसमें भी शायद मुझे आज देरी हो सकती है, तो आप ऐसा कह सकते हैं कि I might get late today, I might get late today, शायद मुझे आज देरी हो सकती है। तो ये संभावना है, मतलब ऐसा हो सकता है, फिक्स नहीं है, बट यहाँ पे संभावना जताई जा रही है। तीसरा जो आपके पास है वो है शायद वे लोग आ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका English में कन्वर्ट किस तरीके से आप करेंगे इसको, they might कम। वे के लिए अधिकतर वे का यूज किया जाता है। तो इसी तरह से जो है फोर्थ में जो सेंटेंसेज है हमारे पास, शायद तुम उसे हरा सकते हो, उस उसको हम किस तरह से English में कन्वर्ट करेंगे, you might defeat him. You might तुम कर सकते हो, क्या हरा सकते हो, डिफीट हिम शायद तुम उसे हरा सकते हो, ऐसा लगता है। तो इसी तरह से हम जो है इसका यूज कर रहे हैं, कर रहे हैं। और यहाँ पर देखो, यहाँ पे हम जो है दूसरा जो हमारे पास वर्ड है उसका यूज है would be. इसका अर्थ ये होता है uses of would be, यहाँ पे रहा होगा या रही होगी आदि आदि का मतलब यूज किया जाए, रहा होगा। जैसे एक्चुअली जब आप बोलते हैं कि भाई हम कहीं जाएंगे तो उस समय आप क्या कर रहे होंगे, या हम जब आपके घर पर आएंगे तो उस समय आप क्या कर रहे होंगे, तो ये जो है एक प्रकार की संभावना व्यक्त करने के लिए ही यूज किया जा रहा है। तो आप ज़रा ध्यान से देखेंगे कि आप चाय पी रहे होंगे, तो इसका English में कन्वर्ट would be का यूज कैसे होगा, you would be drinking tea, मतलब आप चाय पी रहे होंगे। दूसरा वाला जो आपके पास क्वेश्चन है, राम क्रिकेट खेल रहा होगा, तो आप कैसे कन्वर्ट करोगे, Ram would be playing cricket, Ram would be playing cricket. हम तीसरा में जो है आपके पास, हम लोग अपने घर में सो रहे होंगे, तो इसका अर्थ ये English में जो कन्वर्ट हो जाएगा, we would be sleeping in our home, we would be sleeping in our home. और फोर्थ में आपका आएगा बच्चे यहाँ आ रहे होंगे, तो kids would be coming here. Fifth में वे लोग किताबें पढ़े पढ़ रहे होंगे, तो they यहाँ पर आप जो है इसे स्वयं कर सकते हैं कि वे लोग किताबें पढ़ रहे होंगे, इसकी प्रैक्टिस आप खुद करेंगे। और इससे पहले इससे पहले वाले में आपने देखा कि शायद आज बर्फ़ गिर सकती है तो यहाँ पर आपको बनाना है। कोशिश कीजिए इसी तरह से आप बना सकते हैं इन दोनों में और इजीली आप जो है सीख पाएँगे। आइए हम एक और वर्ड्स का यूज कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है as soon as, जितना मतलब जैसे ही, इसका अर्थ हुआ जैसे ही। फर्स्ट में जैसे ही वह आया हम चले गए। As soon as he come we left. As soon as he come we left. Second वाला जो आपके पास सेंटेंस आया है वह है जैसे ही कुछ खबर आए मुझे फ़ोन करें। तो phone me as soon as you hear some news, जैसे ही उसके बारे में कोई न्यूज आए या खबर आए तो मुझे फ़ोन करें। तीसरा सेंटेंस, जैसे ही बारिश होना बंद हुई हम चले गए। As soon as it stop it stop raining we left. जैसे ही पेड़ कटा सड़ने लगा। The tree started rotting as soon as it was cut. As soon as का अर्थ होता है जैसे ही। धन्यवाद दोस्तों, इसी तरह से आप प्रैक्टिस भी करते रहें, पढ़ते रहें और खुश रहें, स्वस्थ रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।